Hello everyone, welcome to my YouTube channel. 500 प्रश्नों की सीरीज में हमने 100 प्रश्न कंप्लीट कर लिए थे और आज हम 101 प्रश्न से देखेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो अपना 101वां प्रश्न है, annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक का लेखक कौन है? तो कर्नल जेम्स टोड है। दोस्तों, annals and antiquities of Rajasthan पुस्तक कर्नल जेम्स टोड के द्वारा लिखी गई है और यह पुस्तक अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लिखी गई। कब लिखी गई? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। अगर क्वेश्चन आ जाए कि यह पुस्तक किसको समर्पित है, तो यति ज्ञानचंद को समर्पित है, जो कर्नल जेम्स टोड के गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, सागरमल गोपा किस जिले से संबंधित थे? तो दोस्तों, सागरमल गोपा जैसलमेर से संबंधित थे। और दोस्तों, सागरमल गोपा की मृत्यु बहुत ही दर्दनाक तरीके से हुई थी। कैसे? मिट्टी का तेल छिड़क कर इनको जिंदा जला दिया गया था। किनको? सागरमल गोपा को तीन चार उन्नीस सौ छियालीस को जला दिया गया था। और दोस्तों, फिर एक नारा गूंजा, खून के बदले खून। यह नारा कब आया था? तीन चार उन्नीस सौ छियालीस को सागरमल गोपा की मृत्यु पर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का गांधी किससे कहा जाता है? तो राजस्थान का गांधी गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है। अगर दोस्तों क्वेश्चन आ जाए कि मेवाड़ का गांधी किससे कहा जाता है, तो माणिक्यलाल वर्मा को मेवाड़ का गांधी कहा जाता है। और दोस्तों, प्यारेलाल गुप्ता है जिनको चिड़ावा का गांधी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हवा महल का कहाँ स्थित है? तो हवा महल जयपुर के अंदर स्थित है। और दोस्तों, अगर क्वेश्चन आ जाए कि हवा महल का निर्माण किसने करवाया था, तो सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था हवा महल का निर्माण। और आ जाए कि कब करवाया था, तो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया था। और दोस्तों, यह हवा महल पांच मंजिला इमारत है। कितनी मंजिला? पांच मंजिला। और दोस्तों, हवा महल का वास्तुकार कौन था, यह क्वेश्चन आ जाए तो लालचंद उस्ता था हवा महल का वास्तुकार। अगला क्वेश्चन है अपना, स्वामी दयानंद सरस्वती ने कौन सा नारा दिया था? तो वेदों की ओर लौटो, स्वामी दयानंद सरस्वती ने यह नारा दिया था। और दोस्तों, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम मूल शंकर था। क्या था? मूल शंकर। और इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी। किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। और दोस्तों, इन्हें नन्ही जान ने दूध में कांच पीसकर पिला दिया था, तो इनकी मृत्यु हो गई थी। किसने? नन्ही जान ने। यह दोस्तों जसवंत सिंह सेकंड के समय जोधपुर आए थे और इनको एक पासवान थे उनकी जोधपुर में, तो इनको वो कांच पीस कर पिला दिया तो इनकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है अपना, क्वेश्चन है 106, लोहा पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को लोहा पुरुष के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों अगर क्वेश्चन आ जाए कि स्टेच्यू ऑफ यूनिटी कहाँ स्थित है, तो गुजरात के अंदर स्थित है और वो किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की है। अगला क्वेश्चन है, रूठी रानी का क्या नाम था? तो उम्मादे था रूठी रानी का नाम। इसी प्रकार दोस्तों एक और क्वेश्चन बन जाएगी, हाड़ी रानी का क्या नाम था? तो सहल कंवर था। क्या नाम था? सहल कंवर। और रूठी रानी का क्या नाम था? तो उम्मादे था। अगला क्वेश्चन है, खानवा में बाबर के विरुद्ध सांगा की सहायता के लिए किसके नेतृत्व में मारवाड़ी सेना भेजी गई थी? तो मालदेव के नेतृत्व में भेजी गई थी। दोस्तों यह खानवा का युद्ध हुआ था बाबर के विरुद्ध, तो महाराणा सांगा थे, उन्होंने पाती प्रवण चलाई थी प्रथा, तो उसके तहत यह आया था। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना 109, राजस्थान के भीनमाल कस्बे में आने वाला चीनी यात्री कौन था? तो राजस्थान के भीनमाल कस्बे में आने वाला चीनी यात्री हेनसांग था। कौन था? हेनसांग। अगर क्वेश्चन आ जाए कि यह कब आया था, तो छह सौ उनतीस ईस्वी में आया था। कब आया था? छह सौ उनतीस ईस्वी में। और किसके समय आया था? तो हर्षवर्धन के समय आया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना प्रश्न 110, हुरडा किस रियासत में स्थित था? तो मेवाड़ रियासत में था। दोस्तों हुरडा की एक बहुत ही अच्छी कहानी है कि राजस्थान में मेवाड़ के ऊपर मराठा आक्रमण कर रहे थे, तो इसलिए हुरडा सम्मेलन किया गया था और हुरडा भीलवाड़ा के अंदर आता है वर्तमान में। और दोस्तों आयोजनकर्ता कौन थे? सवाई जयसिंह थे हुरडा सम्मेलन के आयोजनकर्ता। अगला प्रश्न है प्रश्न 111, राजस्थान संघ का निर्माण के समय राज प्रमुख किसे बनाया गया? तो महारावल भीम सिंह जी को बनाया गया था राजस्थान निर्माण के समय राज प्रमुख। और दोस्तों अगर क्वेश्चन आ जाएगी राजस्थान संघ का निर्माण कब हुआ था, तो दोस्तों 25 मार्च उन्नीस सौ अड़चास को हुआ था राजस्थान संघ का निर्माण। अगला क्वेश्चन है 112, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कोटा विद्रोह का नेता कौन था? तो जयदयाल व मेहराब खां था। दोस्तों कोटा के विद्रोह को जन विद्रोह भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे कोटा की जनता ने विद्रोह कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान सेवा संघ का निर्माण 1919 में पथिक रामनारायण चौधरी व किंकर द्वारा किस स्थान पर किया गया? तो वर्धा महाराष्ट्र में किया गया था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना, मेवाड़ के महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में परास्त किया? तो दोस्तों मेवाड़ के महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को खातौली के युद्ध में परास्त किया। और खातौली स्थान कहाँ है? कोटा के अंदर है। और दोस्तों यह युद्ध बहुत ही भयानक युद्ध हुआ था, जिसकी हम इतिहास में चर्चा करेंगे पूर्ण संपूर्ण रूप से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना प्रश्न है 115, उन सरदारों के नाम बताओ जिन्हें अकबर के समय 7000 की मनसबदारी प्रदान की गई थी। तो राजा मानसिंह व कोका अजीत को 7000 की मनसबदारी प्रदान की गई थी। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना 116, 1921 ईस्वी को चित्तौड़गढ़ में राशमी परगना, परगना यानी दोस्तों तहसील होता है, 1921 ईस्वी को चित्तौड़गढ़ में राशमी परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर कौन सा किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ? तो एकी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। कब हुआ था? 1921 ईस्वी को हुआ था। और दोस्तों यह किसके द्वारा एकी आंदोलन की शुरुआत की गई, यह क्वेश्चन आ जाए तो मोतीलाल तेजावत द्वारा शुरुआत की गई थी। और दोस्तों मोतीलाल तेजावत को आदिवासियों का मसीहा भी कहा जाता है और उन्हें बाबूजी भी कहा जाता है। और दोस्तों मोतीलाल तेजावत ओसवाल परिवार से थे। किससे थे? ओसवाल परिवार से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना 117, नाथद्वारा नाथद्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति औरंगजेब के समय कहाँ से लाई गई थी? तो वृंदावन से लाई गई थी। दोस्तों बात है सोलह सौ सत्तानवे ईस्वी की। कब की? सोलह सौ सत्तानवे ईस्वी की, जब औरंगजेब ने एक अभियान चलाया था, मंदिर तोड़ो अभियान, तब सारी मूर्तियां तोड़ी जा रही थी, मंदिर तोड़े जा रहे थे। तो उस समय वृंदावन से कुछ गुसाई थे जो श्रीनाथ जी की मूर्ति और द्वारकाधीश जी की मूर्ति यहाँ लेकर आए थे अपने नाथद्वारा में, राजसमंद में। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना, राजस्थान के एकीकरण से पूर्व वह कौन सा एक केंद्र शासित प्रदेश था जिसका शासन अंग्रेजों के सीधे नियंत्रण में था? तो दोस्तों अजमेर मेरवाड़ा था जो अंग्रेजों के सीधे नियंत्रण में था। और दोस्तों अजमेर मेरवाड़ा केंद्र शासित प्रदेश था, इसकी अलग से विधानसभा थी जिसे धारा सभा कहा जाता था और इसमें तीस सदस्य थे और इसका मुख्यमंत्री अपने ये हरिभाऊ उपाध्याय जी थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना प्रश्न 119, राजपूताना में किस नरेश ने सर्वप्रथम कन्यावध रोकने का प्रयास किया? तो राम सिंह ने किया था। किसने किया था? राम सिंह ने। और अगर क्वेश्चन आ जाए कि कब किया था, तो 1833 ईस्वी के अंदर किया था कन्यावध रोकने का प्रयास। अगला क्वेश्चन है अपना दोस्तों प्रश्न 120, राजस्थान का एकमात्र दुर्ग जो मुस्लिम दुर्ग निर्माण पद्धति द्वारा निर्मित हुआ है, तो कौन सा दुर्ग है? अकबर का किला। कौन सा दुर्ग है? अकबर का किला। और इसका निर्माण कब हुआ था?
पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था, अकबर के द्वारा किया गया था दोस्तों इसका निर्माण, और इसको मैगजीन दुर्ग भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, हिंदू सुल्तान की उपाधि किस शासक द्वारा धारण की गई? तो दोस्तों महाराणा कुंभा द्वारा हिंदू सुल्तान की उपाधि धारण की गई। अगला क्वेश्चन है दोस्तों 122, अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाला पहला राजपूत राजा कौन था? तो भारमल था अकबर से वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाला पहला राजपूत राजा। और दोस्तों इस भारमल ने अब इसकी अपनी पुत्री हरकाबाई का विवाह अकबर से किया था। और दोस्तों अगर क्वेश्चन आ जाए कि अंतिम मुगल विवाह कौन सा था, राजपूत मुगल विवाह, तो फर्रुख शियर और इंद्र कुंवरी का था। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो गुरमुख निहाल सिंह जी अपने राजस्थान के प्रथम राज्यपाल थे। अगला क्वेश्चन है अपना प्रश्न 124, कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो काले रंग की चूड़ियां कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ होता है। और दोस्तों क्वेश्चन आ जाएगी कालीबंगा सभ्यता कहाँ है? तो हनुमानगढ़ के अंदर है। किस नदी के किनारे है? तो घग्गर नदी के किनारे है। और दोस्तों कालीबंगा, पीलीबंगा और रंगमहल ये तीनों सभ्यता है जो अपने हनुमानगढ़ के अंदर स्थित है। 125वां प्रश्न है, नींबू चना हत्याकांड को जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी भयंकर बताया था वे थे? तो महात्मा गांधी जी थे जिन्होंने नींबू चना हत्याकांड को जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी भयंकर बताया था। और दोस्तों यह नींबू चना हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो अलवर में हुआ था। और दोस्तों इसके ऊपर चौदह मई 1925 को छज्जू सिंह था जिसने गोलियां चलाई थी किसानों के ऊपर, किसानों की सभा हो रही थी तो वहां पे छज्जू सिंह ने गोलियां चलाई दी थी। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना 126, राजस्थान का जलियांवाला बाग नाम से प्रख्यात स्थान मानगढ़ धाम किस जिले में स्थित है? तो बांसवाड़ा के अंदर स्थित है। और दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ के इतिहास में किस सेविका ने राजकुमार को बचाने के लिए अपने बच्चे की कुर्बानी दे दी? तो पन्ना धाय ने दे दी थी अपने बच्चे की कुर्बानी। और दोस्तों अगर क्वेश्चन आ जाए कि पन्ना धाय के बच्चे का क्या नाम था, तो चंदन था। और इसने किस बच्चे को बचाने के लिए कुर्बानी दी थी? तो महाराणा प्रताप के पिताजी थे उदय सिंह जी, उनको बचाने के लिए चंदन की कुर्बानी दी थी। किससे? तो बनवीर से बचाने के लिए। ठीक है दोस्तों, और ये पन्ना दाई की पन्ना दाई है तो इसको बलिदान की मूर्ति भी कहा जाता है, त्याग व बलिदान की मूर्ति कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है एक सौ अट्ठाईसवां, खानवा का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? तो बाबर और महाराणा सांगा के मध्य खानवा का युद्ध लड़ा गया। ठीक है दोस्तों, आज अपन ने 128 प्रश्न तक किए हैं। सॉरी दोस्तों, ये एकदम लाइट चली गई इसलिए आपको अंधेरा हो गया था। दोस्तों अपन ने आज 128 प्रश्न किए हैं और आगे हम इससे आगे वाली सीरीज लेके आएंगे। और आप वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपको इसके जो आगे वीडियो हो गए हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, देखिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।